हेलो फ्रेंट्स वेलेकम टो माय यूट्यूब चैनल डी एस गांदरेश्ट्रे गुड इबिनिंग टू आज का जुम्र वीडियो है वह अधारित है समाजिक विग्यान जो क्लास तेंथ का जो समाजिक विग्यान है उसका जो एक इंपोर्टेंट ब्रांच है और तसा जिसको इंग्लिस में एकनोमिस कहते हैं तो इसका जो तीसरा चेप्टर है मुद्रा बचत और साख तो इससे संबाधित पचास मोस्ट वीडियो बस तुनेश्ट प्रस्ण और उसके अंसर पर अधारित है आज का वीडियो तिस वीडियो को अपन तक देखे वीडियो को लाइक किजिए और यदि आप यह चैनल पर पहली वर विजिट करें तो प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बिल आइकन को दबा दे जिससे जो भी वीडियो बनाओ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल दे तो पहला प्रस्ण है कि आधनिक यूग की प्रगति का स्रे किसे है आधनिक यूग की प्रगति का स्रे किसे है आप्शन है लें दें आप्शन बी मुद्रा आप्शन सी साख और आप्शन डी बस्तु बिन में तो प्रसंखिय जो एक है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो अप्षन B हो जाएगा, आधुनिक U की प्रगति गश्रे मुद्रा को जाता है प्रसंख्या 2 है मुद्रह के कारिया है करेंसी के कारिया है मुद्रह कार मापन है संचयान है और भूगतान भी है तो प्रसंख्या 2 का जो सही जवब होगा वो हो जाएगा option D, इनमें सभी, मतलब मुद्रा कार मापन है, संचयन है और भुगतान भी है प्रसंख्या 3 है, मुद्रा के निम्न महत्व है, पहला है A, मुद्रा और अधोगिक प्रगति, B, I का समुचित उपियोग, C, भौतिक उन्नति का साधान, D, उपरियुक्त सभी तो option 3, option D, इसका सही जवब होजगा उपरियुक्त सभी, मुद्रा के महत्व है प्रसंख्या 4 है, इनमें कौन मुद्रा के कारियर नहीं है, इनमें कौन मुद्रा के कारियर नहीं है option A, माध्यम, B, मापन, C, भौतितान, D, लेखन, एवं समपादन या उत्पादन प्रसंख्या 4 है, इसका सही जवब होजगा, option D होजगा, लेखन, समपादन या उत्पादन मुद्रा के कारियर नहीं है प्रसंख्या 5 है, मुद्रा का प्रात्मिक कारियर कौन सा है, option A, मुल्का संचयन, option B, बिलंबित भुकतान का मान, option C, मुल्य का हस्तरांतरन, और option D, बिनमें का माध्यम प्रसंख्या 5 का सही जवब होगा, वह होजगा, option D, बिनमें का माध्यम, मुद्रा का प्रात्मिक कारियर है प्रसंख्या 6 है, हमारे देश में किस मुद्रा को वेधानिक माने अता प्राप्त है, option A, बस्तु मुद्र, option B, साक मुद्र, option C, पत्र मुद्र, और option D, चिक तो प्रसंख्या जो 6 है इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा option C पत्र मुद्रा प्रसंख्या साथ है आधनिक यूग की प्रगति का स्रे मुद्रा को ही है यह कथन किसका है प्रसंख्या साथ का जो सही जवाब हो जाएगा option B हो जाएगा आधनिक यूग की प्रगति का स्रे मुद्रा को ही है प्रसंख्या आठ है प्राचीन यूग में बिनमे की कोन सी प्रथा प्रचलित थी प्रचीन यूग में बिनमे की कौन सी प्रथा प्रचलित थी option A, बस्तु बिनमे, option B, मौद्रिक बिनमे, option C, A और B, दोनो और option D, इनमे से कोई नहीं प्रसंख्या जो आठ है इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा option A, बस्तु बिनमे मतलब बस्तु एक बस्तु क्यों सकता थी तो दूसरी बस्तु को दे कर हमूज बस्तु को ले सकते थे इसी को बस्तु बिनमे कहते हैं, प्रच्चेंज कहते हैं प्रसंख्या नो है बस्तु मिनमे प्रणालिक की निम्न में से कौन से कठनईया हैं option A, बस्तु भाजन में कठनई, option B, सर्वमान्य मुल्ल मापका भाव, C, दुहरे सन्यू का भाव option D, उपरियुक्त सभी, प्रसंख्या जो 9 है इसका जो सही जवाब हो जागा, option D हो जागा, उपरियुक्त सभी वस्तु बिनमे प्रणालिक की कठनईया है प्रसंख्या 10 है देश का पहला ATM किस बैंक ने अस्थापित किया, काफी important प्रस्ण है यह, अगामी 2024 के 13 बोर्ट के पर चार्टियों के लिए most important वीडियो है और यह प्रस्ण भी काफी important है कि देश का पहला ATM किस बैंक ने स्थापित किया Option A Reserve Bank of India Option A Bank of India Option B Reserve Bank of India Option C State Bank of India Option D Central Bank of India तो प्रस्ण के जो 10 है इसका जो सही जब हो जागा Option C हो जागा State Bank of India जिसको संचेप में SBI भी करते है SBI द्वारा देश का पहला ATM अस्थापित किया गया प्रस्ण के 11 है निवन में से कौन सा मुद्रा का एक आधनिक रूप नहीं है Option A मुद्रा, B, जमा, C, ड्राप्ट और D इन में से कोई नहीं इस प्रस्ण का जो से जब हो जागा Option B हो जागा जमा आधनिक मुद्रा का रूप नहीं है प्रस्ण के 12 है प्राचीन काल में किस धात्व का मुद्रा के रूप में सरवाधिक परियोग हुआ Option A, लोहा का, B, तामबा का, C, पीतल का, D, चांदी और सोना का इस प्रस्ण का जो से जब हो जागा, वो हो जागा Option D, चांदी और सोना का प्राचीन काल में मुद्रा के रूप में सरवाधिक परियोग हुआ Option D is correct answer Question No.13 है, निम्नांकित में कौन बिधिक ग्राह या मुद्रा है? Option A, चेक Option B है, ड्राप्ट Option C है, 10 रुपिय का नोट और Option D है, इनमें सभी तो इस प्रस्ण का जो से जब हो जागा, वो हो जागा Option C, 10 रुपिय का नोट ग्राह या मुद्रा है प्रस्ण क्या, 14 है, आज कल मुद्रा का कौन सा रूप अधिक प्रचलन में है? आज कल मुद्रा का कौन सा रूप अधिक प्रचलन में है? Option A, धात्विक मुद्रा Option B, सोने के सिखे Option C, पत्र मुद्रा Option D, उप्रयुक्त सभी तो इसका जो सही जब होगा, वो हो जागा Option C, पत्र मुद्रा आज कल सरवाधिक प्रचलन में है प्रचलन के 15 है, भारत की मुद्रा का नाम क्या है? भारत की मुद्रा का क्या नाम है? Option A, रूपिया B, डॉलर C, टाका D, दिनार इस प्रचलन का जो सही जब होगा, वो होगा आपका आपका आप्शन A, भारत की मुद्रा का नाम रूपिया है इंडियन करेश, C, रूपिज Q16 है बंगलादेश की मुद्रा का क्या नाम है? बंगलादेश की मुद्रा का क्या नाम है? आप्शन है A, रूपिया B, डॉलर C, टाका D, दिनार इस प्रचलन का जो सही जब होगा, आप्शन C हो जाएगा, टाका प्रसंख्या 17 है मुद्रा का प्रचिंतम रूप है आप्शन है दहातु मुद्रा आप्शन B, सिक्के आप्शन C, वस्तु मुद्रा और आप्शन D, पत्र मुद्रा इस प्रस्न का जो सही जब हो जाएगा, वह हो जाएगा, आप्शन C, बस्तु मुद्रा प्रसंख्या ठाड़ा है, मुद्रा बिनमे का क्या है? मुद्रा बिनमे का क्या है? आप्शन A, माध्याम B, रूप, C, साधान और D, इनमें से कोई नहीं इस प्रस्न का जो सही जब हो जाएगा, आप्शन A हो जाएगा, माध्याम, मुद्रा बिनमे का माध्याम है प्रसंख्या 19 है, मुद्रा वह है जो मुल्ग का मापक और भुकतान का साधन है मुद्रा वह है जो मुल्ग का मापक और भुकतान का साधन है option यह कथन किसका है option से A सिलिक मैन option B कोलवर्न option C क्राउथर option D नैप का इस प्रस्निक का जो सही जो बज़ेगा वो होगा option B यह कथन कोलवर्न का है मुद्रा वो है जो मुल का मापक और भुगतान का साधन है प्रस्न के बी से कि किस धूरी के चारोत रफ संपूर्ण आर्थिक विज्यान चकर काटता है option A उत्पादन B C मुद्रा और D लाग तो इस प्रस्निक का जो सही जो बज़ेगा वो हो जाएगा option C मुद्रा के चारोत रफ आर्थिक विज्यान चकर काटता है प्रस्न के 21 से निवन में से कौन साख पत्र के अंतरगत नहीं आता option A चेक option B बैंक ट्रा option C हुंडी और option D कागजी मुद्रा तो इस प्रस्निक का जो सही जो बज़ेगा वो option D हो जाएगा कागजी मुद्रा साख पत्र के अंतरगत नहीं आता है प्रस्न के 22 से रुपिया किस देश की मुद्रा है रुपिया किस देश की मुद्रा है option A भारत B पाकिस्तान C नेपार और D इन में से सभी तो इस प्रस्निक का जो सही वाब हो जाएगा option D हो जाएगा इन में से सभी देशों की जो मुद्रा है वो रुपिया है प्रस्न क्या तेश से निमने लिखित में से साख पत्र के अंतरगत कौन आता है option है A check option B bank draft option C यात्री check और option D इन में से सभी तो प्रस्न के जो तेश से इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा आपका option D इन में से सभी साख पत्र के अंतरगत आते हैं check है bank draft है और यात्री check है प्रस्न के 24 है एक रुपिय का नोट जारी करता है एक रुपिय का नोट जारी किया जाता है option है A reserve bank of India के द्वारा option B है केंद्रिय सरकार के द्वारा option C है central bank of India के द्वारा और option D इन में से कोई नहीं इस प्रस्न का जो सेज़व हो जाएगा और वो हो जाएगा option D इन में से कोई नहीं क्योंकि एक रुपिय का नोट बीत मंत्रा लिक जो सची होते हैं उनके द्वारा जारी किया जाता है प्रस्न के 25 है वीनमे का सर्मुच सर्मुच माध्यम है वीनमे का सर्मुच माध्यम है option A वस्तू, B, C, C, Mुद्रा और D, प्रतिग्या, पत्र तो प्रस्न के जो पची से इसका जो सही ज़ब हो जाएगा उपका option C वीनमे का सर्मुच माध्यम, मुद्रा है प्रस्न के 26 है साक का संबंध है option A, गरीबी से option B, उधार से option C, दोनों से और option D, विश्वास से तो प्रस्न के जो 26 है इसका जो सही ज़ब हो जाएगा option C हो जाएगा दोनों से, गरीबी और उधार से संबंधी थे, साक प्रस्न के सताई से निमलेखित में कौन प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रिचलित है काफी इंपोर्टन प्रस्न है अगामी दोजर चोबिस के तेंथ वोड़ प्रिचलित है option A, चेक option B, ड्राफ्ट option C, कागजी नोट और option D, ATM काट तो प्रस्न के 27 का जो सही जबब होगा वो जाएगा option D, ATM काट प्लास्टिक मुद्रा के रूप में प्रिचलित है प्रस्न के 28 से किस धातु का मुद्रा के रूप में सरवाधिक परियोग हुआ है option A, लोहा, B, तामबा, C, पीतल और D, चान्दी और सोना तेस प्रस्न का जो सही जबब होज़गा option D होज़गा चान्दी और सोना परियोग मुद्रा करुप में सरवाधिक हुआ है प्रस्न के 29 से नियुक्तराज अमेरिका में प्रचलित है मतलब सन्युक्तराज अमेरिका, United State of America की मुद्रा क्या है option A, रियाल, B, दिनार, C, पॉंड, और D, डॉलर प्रस्न के 29 का जो सही जबब होज़गा option D हो जाएगा dollar, मतलब सन्युक्तराज, अमेरिका की जो मुद्रा है करेंसी है वो dollar है प्रस्न के 30 से बस्तु बिनमें प्रणाली की मुख्य कठनाई थी option A, और सक्ताओं के दोरे सन्युक्तराज option B, मुल्यमापन की कठनाई, option C, दोनो option D, इनमें से कोई नहीं त्रिस प्रस्न का जो सही जबब हो जाएगा, option A हो जाएगा, और सक्ताओं के दोरे सन्युक्तराज का अभाव वस्तों मिनमें प्रणाली की मुख्य कठनाई थी प्रसंख्या, 31 से सिक्कू का सबसे पहला परियोग कहां हुआ था? सिक्कू का सबसे पहला परियोग कहां हुआ था? काफी important प्रस्न है ये भी option A, लंदन, जो इंग्लेंड में है option B, chain, option C, लीबिया और option D, यूनान तो प्रसंख्या 31 से इसका जो सही जवाब हो जाएगा option C हो जाएगा लीबिया में सर्प्रथम सिक्कू का परियोग हुआ था? प्रसंख्या 32 से मिनमे के कितने रूप है? मिनमे के कितने रूप है? option है A, 2, B, 3, C, 4 और D, इनमे कोई नहीं तो इस प्रसंख्या का जो सही जवाब हो जाएगा option A हो जाएगा लीबिया मे के दो रूप है बस तुम इनमे और मुद्रा प्रसंख्या 33 से रूपी का नया प्रतिक है काफी important प्रसंख्या ये भी रूपी का नया प्रतिक है option A, 2, option B, raw option C, R, और option D, raw तो प्रसंख्या जो 33 से इसका जो सही जवाब हो जाएगा option D, raw प्रसंख्या 34 से साख्य के मुख अधार होते हैं option A, read किरासी option B, समय option C, ब्यक्ति का चरित्र और option D, तीनो उपरियोक्त तीनो तो जो प्रसंख्या 34 से इसका जो सही जवाब होगा option D हो जगा उपरियोक्त तीनो साख्य के मुख अधार है, रीड किरासी समय और ब्यक्ति का चरित्र प्रसंख्या 35 से किस ने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है और जमा कर्ज की संतान है option C, कैंस option B, मार्शल ने option C, पीगू ने option D, काउठर ने प्रसंख्या 35 का जो सेजवाब हो जागा option E हो जागा, केंस ने कहा था कि कर्ज जमा की संतान है और जमा कर्ज की संतान है प्रसंख्या 36 से I और भूग की अंतर को क्या कहते है I और भूग की अंतर को क्या कहते है important प्रस्ण है option A, बच्चत, B, मुद्रा, C, B, और D इन में से कोई नहीं तो इस प्रस्ण का जो सेजवाब होगा option A हो जाएगा, बच्चत I और एवं यूग के अंतर को भच्चत कहते है प्रस्ण क्या से काफी important प्रस्ण है यह 100% प्रस्ण यह प्रस्ण आएगा जरूर कि प्रधान मंत्री निरेंद्र मोधी ने बीम मुद्रिक करण की घोष्णा कब की option A, आठ नॉवंबर 2016 option B, आठ नॉवंबर 2017 option C, 16 नॉवंबर 2016 और option B, 16 नॉवंबर 2017 तो जो प्रस्ण के सैंती से इसका जो सही जवाब हो जाएगा option A, आठ नॉवंबर 2016 को प्रधान मंत्री निरेंद्र मोधी ने बीमुद्रिक करण की घोष्णा की इसके द्वारा पुराने 500 के नॉट और 1000 के नॉट बंद कर दिये गए प्रस्ण के 38 से कि इनमें कौन साख का अधार नहीं है option A, बिश्वास option B, सिक्छा option C, चुकाने की छमता और option D, रिन की ओधी तो प्रस्ण के जो 38 से इसका जो सही जो बज़ेगा option B हो ज़ेगा सिक्छा साख का अधार नहीं है प्रस्ण के 49 से बिनमे के कौन से रूप है option A, बस्तु बिनमे option B है, मौधरिक बिनमे option C है, A और B दोनो और option D है, इनमे से कोई नहीं इस प्रस्ण का जो सही ज़ब हो ज़ेगा option C हो ज़ेगा A और B दोनो बिनमे के रूप है बस्तु बिनमे और मौधरिक बिनमे प्रस्ण के 40 से बचत को प्रभावित करने वाले कारक बचत को प्रभावित करने वाले परमुक तत्व हैं option A बचत करने की छम्ता option B बचत करने की इच्छा option C बचत करने की सुभिधाएं और अप्शन D सभी अगल आटा Casey सब्सक्राइब के निए जो सही ज़ोजाएगा वह जाएगा ऑप्शन D बच्जत को प्रभावित करनी वोले प्रमुकत तो बच्जत करने की छंता है बच्जत करने की इक्षा है तिफार बच्जत करने की सुविधाये हैं अधात, option D is right answer प्रसंख्या 41 प्रराम्भिक अवस्था में मनुस्य का वेपार किस पर अधारित था option A, साख पर, option B, बस्तु बिन में पर, option C, धात्तु मुद्रा पर, और option D, मोल जूल पर अधारित था, मतलब एक बस्तु लेकर, आम दुसरे बस्तु को देते थे, मतलब कोई बस्तु की requirement है, demand है, तो दुसरा बस्तु उसके पतले आपको देना होता था प्रसंख्या, ब्याली से credit card प्रसीद है, option A, प्लास्टिक मुद्रा, option B, बैंक ड्राप, option C, उन्डी, और option D, कागजी मुद्रा तो प्रसंख्या, जो ब्याली से इसका जो सही जवाब होगा, वो हो जाएगा, option A, प्लास्टिक मुद्रा के रुप में प्रसीद है credit card प्रसंख्या, 43 है, निम्नांकित में बिधी ग्राह मुद्रा कौन है, निम्नांकित में बिधी ग्राह मुद्रा कौन है, option A, नोट और सिक्के, option B है, बैंक ट्राप, option C है, हुन्डी, और option D है, चेक तो प्रसंख्या, जो 43 है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, option A, नोट और सिक्के प्रसंख्या, 44 है, मुद्रा के परियोग से किसको लाब हुआ, option A, उत्पादकों को, option C, A और B, दोनों को, और option D, इन में कोई नहीं प्रसंख्या, जो 44 है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, option C हो जाएगा, A और B, दोनों को प्रसंख्या, 45 है, ब्यवसाइक बैंक को द्वारत दिये जाने वाले डिन को कहते हैं, option A, साक मुद्रा, option B है, बैंक मुद्रा, option C है, दोनों, और option D है, इन में कोई नहीं प्रसंख्या, जो 45 है, इसका जो सही जवाब होगा, वो जाएगा, आपका, option C, दोनों, ब्यवसाइक बैंक के द्वारत दिये जाने वाले रिन को, साक मुद्रा और बैंक मुद्रा, दोनों कहते हैं, प्रसंख्या, 46 है, मुद्रा की बैधानिक परिवासा किस ने दी है, मुद्रा की बैधानिक परिवासा किस ने दी है, option A, प्रोफेसर मार्सल ने, option B, प्रोफेसर पीगू ने, option C, प्रोफेसर नैप ने, और option D, प्रोफेसर राव वाट्सन ने, तो प्रसंख्या, जो 46 है, इसका जो सही जवाब होगा, वो हो जाएगा, आपका option D, प्रोफेसर प्रोफेसर राव वाट्सन ने, मुद्रा की बैधानिक परिवासा दी है, प्रसंख्या, 47 है, भारत में, करेंसी नोट कोण जारी करता है, option A, डिजर बैंक अफ इंडिया, option B, केंदरी सरकार, option C, सेंटर बैंक अफ इंडिया, और option D, इन में से कोई नहीं प्रसंख्याज जो 47 से इसका जो सई जब हो जाएगा बहरत में करेंसिंट नोट रिजर्ब बैंक अब इंडिया जारी करता है कि प्रसंख्या 48 से की रिजर्ब बैंक अफ इंडिया और बी एक कियो स्थाप्ना हुई option A, 1935 में, option B, 1936 में, option C, 1937 में, और option D, 1938 में तो प्रस्ण के जो 48 है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा, option A हो जाएगा 1935 में एक अपरेल के दिन रिजर्बाइक आफ इंडिया की अस्थापना की गई मतलब, एक अपरेल 1935 को रिजर्बाइक आफ इंडिया, RBI के स्थापना होई और बरतमान में RBI के जो गवर्णर है, वो है, मिस्टर सक्तिकांत दास प्रस्ण क्या, 49 से प्रतिक्षपत्र है, एक परकार का, option A, साक option B, वस्तु विर्मे, option C, धातु मुद्रा, और option D, मोर जोग तो प्रस्ण के जो, उन्चा से इसका जो सही जवाब हो जाएगा, वो होगा option A, साक प्रतिक्षपत्र एक परकार का साक है, प्रस्ण के 50 से इस विडियो का अंतिल प्रस्ण है, कि प्रस्ण है, साक का एक पक्ष है, option A, option B है, रिडी, option C है, ब्याय, और option D है, मुद्रा तो प्रस्ण संके जो 50 है, इस प्रस्ण का जो सही जवाब होगा, वो होजाएगा, option B है, रिडी, मतलब साक का एक पक्ष रिडी है, तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का विडियो, जो अधारित था, क्लास 13 का जो social science है, समाजित बिग्यान है, उसका एक important branch है, economics, जिसको औ नाम है, मुद्रा, बचत और साक, तो इस चेप्टर से संबधित 50 BVI, objective question और उसके answer पर आज का विडियो, जो अगामी 2024 के तेंथ बोर्ट परिच्छा के लिए, काफी भी, काफी important है, वो किसी भी राज के परिचार्थी हो, बिहार, यूपी, जरखंड, देली, पंजाब, य आप इस वीडियो को देखे, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और यदि आप इस चैनल पर पहले वर विजिट कर रहे हैं, तो प्लेज चैनल को सस्क्राइब कर ले, और बेल आइकन को दबात दे, जिससे जो भी में वीडियो बनाओ, उसका notification आपको मिल जाए, thank you for listening and watching